हेलो, आप सबका मेरे चैनल spreading law gyan में स्वागत और अभिनंदन है। मैं आज आपको आईपीसी की वेरी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम, क्योंकि ये कई बार पाँच बार पूछा गया है तो आप समझ सकते हैं कितना इंपॉर्टेंट है। पीसीएसजे उन्नीस सौ इक्यानवे में पूछा गया था, एपीओ उन्नीस सौ इक्यानवे, बानवे, सत्तानवे और दो हज़ार छह में पाँच बार ये प्रॉब्लम पूछी गई है, इसलिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप मेरी प्लीज वीडियो लास्ट तक देख लीजिए। अब को आर्सेनिक विष द्वारा मार डालना चाहता है। अब को, को आर्सेनिक ब्लेस द्वारा मार डालना चाहता है। इस अभिप्राय से ब को भोजन में शक्कर आर्सेनिक समझकर मिला देता है। यहाँ पे अ ने कौन सा अपराध किया है, क्या कह रहा है? अ ब को आर्सेनिक विष द्वारा मार डालना चाहता है। इस अभिप्राय से ब को भोजन में शक्कर आर्सेनिक समझकर मिला देता है। यहाँ पे अ कौन सा अपराध करता है, आइए देखिए प्रॉब्लम का सोल्यूशन। क्या कहता है, जो प्रस्तुत समस्या है यह प्रयत्न से संबंधित है। जो समस्या है वह प्रयत्न से संबंधित है। प्रस्तुत समस्या में अ ब को आर्सेनिक विष द्वारा मार डालना चाहता है और इस अभिप्राय से ब के भोजन में शक्कर को आर्सेनिक समझकर मिला देता है। धारा 307 में यह उपबंधित है कि जो कोई किसी कार्य को ऐसे आशय या ज्ञान से और ऐसी परिस्थितियों में करेगा, यदि वह कार्य यदि वह उस कार्य द्वारा मृत्यु कारित कर देता तो हत्या की का दोषी होता, तो वह हत्या के प्रयत्न के लिए दोषी होगा। क्या कह रहा है 307 की जो कोई किसी कार्य को इस आशय और ज्ञान से और ऐसी परिस्थितियों में करेगा, यदि वह कार्य उस यदि उस कार्य द्वारा मृत्यु कारित कर देता है तो वह हत्या की कोर्ट में आता है, तो वह हत्या के प्रयत्न के लिए दोषी होगा। कह रहा है प्रयत्न के लिए किया गया कार्य अंतिम होना आवश्यक नहीं है, आशय और ज्ञान महत्वपूर्ण है। क्या कह रहा है कि जो हत्या प्रयत्न है उसके लिए जो कार्य होगा वह अंतिम होना आवश्यक नहीं है, केवल आशय और ज्ञान ही महत्वपूर्ण है। एक केस आई थी ओम प्रकाश बनाम उत्तर प्रदेश राज्य एआईआर उन्नीस सौ इकसठ में। इसमें माननीय उच्चतम न्यायालय ने यह निर्धारित किया, किया था कि इस धारा के अंतर्गत कोई अपराध तब कारित किया हुआ कहा जाता है जब अभियुक्त को हत्या करने का आशय था और उस आशय के अनुसरण में कोई कार्य करता है। यह महत्वपूर्ण नहीं है कि कार्य अंतिम था या नहीं। क्या कह रहा ओम प्रकाश बनाम उत्तर प्रदेश राज्य उन्नीस सौ इकसठ के मामले में माननीय उच्चतम न्यायालय ने कहा कि इस धारा के अंतर्गत अपराध कारित हुआ तब कहा जाता है जब अभियुक्त का हत्या का आशय था और उस आशय के अनुसरण में कोई कार्य करता है। यहाँ यह महत्वपूर्ण नहीं है कि कार्य पूर्ण हुआ या कार्य अंतिम हुआ या नहीं हुआ। अभयानंद मिश्रा बनाम बिहार राज्य एआईआर उन्नीस सौ इकसठ सुप्रीम कोर्ट के मामले में माननीय उच्चतम न्यायालय ने अब निर्धारित किया कि प्रयत्न के लिए कार्य को अपराध के आशय से किया जाना चाहिए, उसे क, का, उसे अपराध की दिशा में अंतिम कार्य होना आवश्यक नहीं है, परंतु उस कार्य को कारित किए जाने के दौरान होना आवश्यक है। अभयानंद मिश्रा बनाम, ये भी इंपॉर्टेंट केस है, अभयानंद मिश्रा बनाम बिहार राज्य एआईआर उन्नीस सौ इकसठ, इसमें माननीय उच्चतम न्यायालय ने कहा था कि आ, कहा था कि प्रयत्न के लिए कार्य को अपराध के आशय से किया जाना चाहिए। जो प्रयत्न है उसके लिए जो कार्य है वह अपराध करने के आशय से किया गया हो आ, होना चाहिए और उसे अपराध की दिशा में अंतिम कार्य होना आवश्यक नहीं है। वह कार्य अंतिम है या नहीं, यह आवश्यक नहीं है, केवल अपराध को कारित करने के दौरान होना चाहिए। अपराध कारित करने के दौरान होना चाहिए, चाहे वह कार्य अंतिम है या नहीं है। उपरोक्त निर्णय के आधार पर देखा जाए तो अभियुक्त का कार्य हत्या का प्रयत्न होगा, क्योंकि उसका आशय ब को मारना था और उसके प्रयत्न के लिए वह कार्य का अंतिम होना आवश्यक नहीं है। कह रहा है कि परंतु यह मामला असंभव प्रयत्न का है। इस मामले में इस मामले में न्यायालय के और विधि व्यक्ताओं के निम्न विचार व्यक्त किए। महेंद्र सिंह के मामले में 1960 में न्यायालय ने, पंजाब न्यायालय ने यह निर्धारित किया कि कोई प्रयत्न तब तक असंभव हो सकता है जबकि उस कार्य के लिए प्रयत्न किया जाता है और की, किया ही नहीं जा सकता। कह रहा है कि कोई कार्य तब भी संभव हो सकता है जबकि उस कार्य के लिए प्रयत्न किया जाता है वह किया ही नहीं जा सकता। मतलब कह रहा है कोई कार्य प्रयत्न तब भी हो सकता है जो, जो कार्य किया गया है, जिसके लिए प्रयत्न किया गया है वह कार्य हो ही नहीं सकता। किंतु यह दर्शित होना चाहिए कि सा, साधन अपनाए गए हों जो कि प्रत्यक्ष रूप से परिकल्पित आशय की पूर्ति के लिए पर्याप्त है। कह रहा है कि महेंद्र सिंह के मामले में कह रहा है कि प्रयत्न तब भी हो सकता है जबकि वो जो कार्य के लिए प्रयत्न किया गया है वह किया ही नहीं जा सकता। बस यही आवश्यक है कि जो साधन अपनाए गए हैं वह प्रत्यक्ष रूप से प्रकल्पित आशय की पूर्ति के लिए पर्याप्त है। शमसुल हुदा भी कह, मानते हैं कि असंभव प्रयत्नों को दंडित नहीं किया जाता। कह रहे हैं कि शमसुल हुदा जी कि असंभव प्रयत्नों को दंडित नहीं किया जाता, परंतु असंभवता पूर्ण होनी चाहिए, न कि सापे, सापेक्ष। क्या कह रहे हैं कि जो असंभवता होनी चाहिए वह पूर्ण होना चाहिए, न कि सापेक्ष। पूर्ण असंभवता की दशा में प्रयत्न नहीं किया जा सकता, किंतु सापेक्ष असंभवता में कार्य के प्रयत्न को प्रयत्न के तुल्य होता है। क्या कह रहा है, पूर्ण असंभवता की दशा में प्रयत्न नहीं हो सकता, लेकिन सापेक्ष असंभवता की दशा में प्रयत्न के समतुल्य होता है।
पूर्णतया असंभवता कृत्य ऐसा कृत्य होता है जिसमें आपराधिक मन, मन जो मनस्थिति है और आपराधिक कार्य दोनों विद्यमान होते हैं। क्या कह रहा है कि पूर्णतया असंभवता वह होती है जिसमें कि जो मेंसीरिया है और जो कार्य है आपराधिक कृत्य दोनों ही विद्यमान होते हैं, किंतु कारित कार्य में न तो समाज को संताप उत्पन्न होता है और न ही असुरक्षा की भावना होती है। शमसुल हुदा कहते हैं कि असंभव प्रयत्नों को दंडित नहीं किया जा सकता, परंतु असंभवता पूर्ण होनी चाहिए, न कि सापेक्ष। कह रहा है पूर्ण असंभवता की दशा में प्रयत्न नहीं किया जा सकता, जबकि सापेक्ष की असंभवता में कार्य का प्रयत्न के समतुल्य होता है। पूर्ण असंभवता में ऐसा कृत होता है जिसमें मिनसेरिया और आपराधिक कार्य दोनों विद्यमान होते हैं, किंतु कारित करने से कोई न सम, समाज को संत्रास्त होता है और न ही असुरक्षा की भावना उत्पन्न होती है। प्रस्तुत मामले में अ ब को मारने के लिए चीनी का प्रयोग किया है, जिसके द्वारा किसी व्यक्ति की मृत्यु संभव नहीं है। अतः उसके साधन ऐसे हैं जिससे किसी व्यक्ति की मृत्यु नहीं की जा सकती और न ही चीनी समझकर देने से कार्य में समाज को कोई संत्रास होता है। अतः प्रस्तुत मामले में अ ने कोई भी अपराध नहीं किया है। क्या कह रहा है कि इस मामले में क्या था कि अ मा, इस मामले में अ ने ब को मारने के लिए चीनी का प्रयोग किया है, जिसके द्वारा व्यक्ति की मृत्यु संभव नहीं है। अतः जो साधन ऐसे हैं जिसे किसी व्यक्ति की मृत्यु नहीं की जा सकती और न ही चीनी मिलाकर देने से समाज को ही कोई संतप्त होता है, इसलिए जो अ का कार्य है वह अ ने कोई भी अपराध कारित नहीं किया है। इस तरह मैंने आपको प्रॉब्लम बताई, प्रॉब्लम का सोल्यूशन बताया। ऐसी ही अच्छी अच्छी प्रॉब्लम के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए। ठीक है, धन्यवाद, थैंक यू.